Guys very very good morning welcome back to my channel welcome to another new blog मैं हूं मौसमी और आप लोग देख रहे हो my life my journey आज है दिन सोमवार और अभी सुबह का टाइम है सेवन ए एम अभी से मैं अपना ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। आई होप कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, हम लोग भी ठीक है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ माई early morning routine तो पूरी घर पे मैं झाड़ू लगा लूँगी और यहाँ पर देखिए बेटू भी सुबह सुबह हमारे साथ उठ गया था क्योंकि आज से ही उसका स्कूल का एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है तो वो अभी के जी वन में है और के जी टू में जाएगा तो उसका ही एग्ज़ाम होगा, फाइनल एग्ज़ाम है तो वो फ्रेश होकर यहाँ पर देखिए वो बैठ के कुछ लिख रहा था और उसके साथ साथ कितने सारे कागज़ फाड़ दिया है तो अभी जो है पूरी घर पे झाड़ू लगाने के बाद पोछा लगाना है और मैं ना आज आप लोगों के साथ और एक चीज़ शेयर करूँगी, मैं हर सोमवार को शिव पूजा कैसे करती हूँ, बट उसके पहले बेटू का एग्ज़ाम है एट थर्टी से नाइन थर्टी तक तो उसके पास ही मुझे बैठना है क्योंकि वो तो अकेला कुछ नहीं कर पाएगा, अभी जो ऑनलाइन क्लास हो रहा है तो उसके वजह से और एग्ज़ाम होने के बाद पेपर्स वगैरह सबमिट करना है तो चलिए नहा धो के फिर आप लोगों से बातें करती हूँ। तो अभी जो है नहाना हो गया है और बालों का हालत देखिए बाद में कंघी करेंगे। तो अभी चलिए पूजा कर लेते हैं और पूजा के पहले में जितने सारे भगवान के बर्तन हैं वो मैं धो लूँगी। तो चलिए और यहाँ पर देखिए ये क्या कर रहा है, देखिए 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 देखिए।
ये तो फैन ऊपर है।
और मेरे बिस्तर की हालत जो है बहुत ही ख़राब है क्योंकि ये जो कपड़े आप लोग देख रहे हो ना, ये कल का कपड़ा था तो अभी तक मैंने फोल्ड नहीं किया है।
पशु पकड़
तो पहले पूजा कर लेंगे, उसके बाद लंच पकाएंगे और फिर जाके इसको फोल्ड करना है। अभी जो है बहुत देर हो रहा था, इलेवन हो रहा था टाइम, तो चलिए फटाफट कर लेते हैं पूजा, उसके बाद ही बातें करते हैं।
ऊपर जा।
तो मैं आ गई हूँ तो भगवान का बर्तन धोने के लिए और मैंने ना ड्रेस भी चेंज कर लिया क्योंकि पूजा का ड्रेस अलग सा रहता है तो इसके वजह से वो ड्रेस मैंने पहन लिया है। और अभी जो है देखिए मैं भगवान के बर्तन को क्लीन कर रही हूँ और मेरे पास ज़्यादा कुछ बर्तन तो नहीं है, तो धीरे धीरे एक एक करके मैं ख़रीद रही हूँ, ज़्यादा कुछ नहीं है। तो जितने सारे हैं वो मैं अच्छे से क्लीन कर लूँगी। और ये बेसिन आप लोग देख रहे हो ना, ये क्लीन ही है बट ये साइड में जो ब्लैक ब्लैक हो गया है पता नहीं कैसे जाएगा। तो मैं हर रोज़ ही क्लीन करती हूँ बट फिर भी ऐसा हो जाता है। तो चलिए भगवान का बर्तन जो है क्लीन करना हो गया है और अभी चलते हैं पूजा करने के लिए। यहाँ पर देखिए पूजा के लिए जो जो सामान चाहिए मैं रेडी करके रखी हूँ और ये जो जगह है मैंने क्लीन कर लिया है, इस जगह पर ही मैं आज पूजा करने वाली हूँ। और मेरा भगवान का मंदिर जो है थोड़ा ऊपर है, आप लोगों को पता ही है, तो वीडियो बनाने में थोड़ा तकलीफ हो रहा था, इसकी वजह से मैंने नीचे ही आज शिवलिंग का पूजा करूँगी। और यहाँ पर देखिए मैं सबसे पहले दिया और अगरबत्ती जलाऊंगी और मैंने यहाँ पर प्रसादी भी ले लिया है। तो हर किसी के पूजा तो एक नहीं होता है, तो एक को हर एक को एक एक तरीके से पूजा करते हैं। तो मैं कैसे पूजा करती हूँ वही मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए दिया और अगरबत्ती मैंने जला लिया है।
यहाँ पर देखिए सबसे पहले शिवलिंग को नहलाना है और अभी जो है मैं अच्छे से नहलाने के बाद ये शिवलिंग के नीचे जो पाथर बाटी रहते हैं वो भी धो रही हूँ और ये नॉर्मल पानी के साथ मैं थोड़ा सा गंगा जल जिसको हम बोलते हैं वही ऐड किया था। और ये देखिए ये पत्थर बाटी धोने के बाद मैं पोंछ लूँगी और उसके साथ साथ शिवलिंग को भी पोंछ लूँगी क्योंकि नहाने के बाद हर वक्त भगवान को पोंछ लेना बहुत ही ज़रूरी है। तो अभी जो है देखिए अच्छे से मैं भगवान को पोंछ रही हूँ और इसके बाद भगवान के सामने प्रसादी और उसके साथ साथ दिया, अगरबत्ती सब कुछ मैं रखूँगी। तो ये जो फूल वगैरह है मैं तो पहले ही रेडी करके रखी थी। तो यहाँ पर बेलपत्ता है, उसके साथ धोतरा फूल है और एक केला है और कुछ गांदा का फूल है। तो स्पेशली भगवान को तो बेलपत्ता से ही पूजा किया जाते हैं। तो बोलते हैं ना, एक बेलपत्ता में भगवान जी तुष्ट हो जाते हैं। तो भगवान के सर जो है ना कभी खाली नहीं रखना है कि एक फूल वगैरह सर के ऊपर रखना है और फूल वगैरह नहीं होगा तो एक कपड़ भी भगवान के सर के ऊपर रखना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने भगवान के सर के ऊपर ये बेलपाता दे दिया है और ऐसे बोलना है, नमः शिवाय नमः शिवाय ऐसे करके। और अभी जो है मैं पानी डाल रही हूँ और नमः शिवाय नमः शिवाय ऐसे बोल के नौ बार डाल, ऐसे डालना है। तो अभी देखिए पूजा मेरा हो गया था और अभी मैं आरती करूँगी। तो आरती के लिए यहाँ पर देखिए दिया और अगरबत्ती मैंने रख दिया है और अभी जो है आरती स्टार्ट करते हैं। और ये देखिए, आरती करने के बाद ही मेरा पूजा कंप्लीट हो जाएगा। और मैं हर सोमवार को शिवलिंग का पूजा ऐसे ही करती हूँ। आप लोग कैसे करते हो मुझे ज़रूर कमेंट कर। इस पूजा करना हो गया था मेरा और अभी मैं आ गई हूँ लंच पकाने के लिए। तो उसके पहले मैंने ब्रेकफास्ट भी खा लिया था। आज ब्रेकफास्ट में ब्रेड खा लिया है और बेटू को भी ब्रेड दे दिया था। तो अभी जो है यहाँ पर राइस हो रहा है, दाल भी बन के रेडी है और मैं बना रही हूँ खसखस यानी कि पोस्तो। और उसके साथ साथ कल का सब्जी है एक मिक्स वेज, तो वही है हमारा आज का सिंपल सा लंच। तो यहाँ पर देखिए खसखस बनाने के लिए सबसे पहले मैंने डाल दिया था ऑयल और उसके बाद सूखा मिर्च और थोड़ा सा खड़ा जीरा और उसके साथ दिया था चार पाँच ठो बोड़ी। तो ये देखे ब्राउन कलर होने के बाद मैं यहाँ पर डाल दिया था आलू और अभी जो है मैं खसखस को सिलपट्टा से ही पीस रही हूँ क्योंकि मिक्सी में टेस्ट मुझे अच्छा नहीं लगता है, इसकी वजह से मैं सिलपट्टा से ही बांटती हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये जो आलू है फ्राई हो गया था और अभी मैं पानी दे के थोड़ी देर बॉयल्ड किया था तो बॉयल्ड भी हो गया था और मेरा गले का हालत जो है बहुत ही ख़राब है। तो यहाँ पर देखिए पोस्तो जो है बिल्कुल बन के रेडी है। तो अभी जो है थोड़ा सा हम मस्टर्ड ऑयल डाल देंगे तो हो जाएगा खसखस रेडी। तो चलिए लंच कर लेते हैं, अब लोग भी आ जाओ। तो अभी जो है चार बज रहा था और हस्बैंड खाना खाने आया था घर पे, वो भी चला गया है ऑफ़िस और बेटुआ भी बदमाशी कर रहा है इधर उधर। तो अभी जो है मैं ये कपड़े रह गया था तो वही फोल्ड कर रही हूँ। सुबह का जो कपड़ा आप लोगों ने देखा था और आज का लंच सच में बहुत ही यम्मी था क्योंकि कभी कभी होते हैं ना तो अंडा फ़िश ये सब खाने का बिल्कुल ही मन नहीं करता है। और कल ना संडे था तो चिकन दो टाइम हो गया था, इसकी वजह से मेरा आज ज़्यादा कुछ खाने का मन भी नहीं था, इसलिए मैंने सिंपल सा ही लंच बनाया था। और अभी जो है ये सब कपड़े फोल्ड करने के बाद अलमीरा में रखना है और उसके बाद मैं जाऊंगी थोड़ा सा रेस्ट करने, उसके बाद जाना है छत पे। तो आज चलिए आज का ब्लॉग जो है यहीं पर ही एंड करती हूँ। I hope कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा और अच्छे लगे तो लाइक कमेंट शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Bye bye.